विराट कोली के कप्तानी छोड़ने के बाद किर्केट फैंस के जहन में एक ही सवाल चल रहा है कि अब कप्तान कौन? सोशल मीडिया के अलग-अलग प्लैक्फोर्म्स पर कई तरह के नामों को लेकर चर्चाएं चल रही हैं लेकिन BCCI ने आधिकारिक तोर पर अभी सथ कोई एलान नहीं किया है आज हम इस वीडियो में तीन बड़े कंटेंडर्स के बारे में बात करने वाले हैं तो चलिए शुरुवात करते मैं हूँ आपका दोस्त और होस्त अक्षित वैद्यान और आप देख रहे हैं क्रिक तुडे टीवी विराट कोली के बाद जो सबसे बड़े कंटेंडर हैं वो रोहिश शर्मा ही है कोली के T20 की कप्तानी छोड़ने के बाद रोहिश शर्मा को T20 का कप्तान बनाया गया था वहीं ओडियाई की कप्तानी चीन कर रोहिश शर्मा को दे दी गई थी अब विराट कोली ने टेस्ट टीम की कप्तानी खुद ही छोड़ दी तो ऐसे में सेलेक्टर्स की पहली पसंद रोहिश शर्मा ही होंगे रिपोर्स का दावा है कि रोहिश शर्मा ही टेस्ट टीम के नए कप्तान होंगे दरसल रोहिश शर्मा के पास experience भी है और वो बाकी दोनों format में भी टीम इंडिया की कप्तानी कर रहे हैं तो ऐसे में रोहिश शर्मा का पल्डा काफी भारी नजर आता है रोहिश शर्मा के अलावा इस रेस में एक दूसरा बड़ा नाम केल गाहुल का भी है केल रहुल इस समय अपनी भैतरीन फोर में चल रहे हैं साउथ अफरीका के खिलाब पहले टेस मैच में उन्होंने शांदार शतक लगाया था तो वहीं दूसरे टेस मैच में उन्होंने कप्तानी भी की थी जिहां दूसरे टेस्ट मैच में विराट कोली चोटिल हो गए थे जिसके कारण उप कप्तान केल राहूल को टीम की कमांज हो भी गई हलाकि वो टेस्ट मैच भारतिय टीम हार गई थी लेकिन माना जा रहा है कि अगर रोहिश शर्मा कप्तान नहीं बनते हैं तो केल राहूल के नाम पर भी चर्चा हो सकती है एक और कंटेंडर हैं जिनके नाम पर चर्चा हो सकती है और वो है रिशपपन्थ जी हां रिशपपन्थ ने IPL में डेली केपिटल्स के कफ्तान रहते हुए शांदार परदर्शन किया है और वो युवा भी हैं वो टीम को आगे ले जाने की ताकत भी रखते हैं तो ऐसे में अगर पहले दो खिलाडियों को कफ्तान नहीं बनाया जाता तो रिशपपन्थ बी सी सी आई के पास एक बड़ा चेहरा है इन तीनों खिलाडियों के लावा एक और खिलाडी के नाम की चर्चाएं भी जोरो पर हैं जिहां वो है जस्पीद बूमरा हाला कि नहीं लगता कि बी सी सी आई जस्पीद बूमरा के नाम पर चर्चा करें क्योंकि जस्पीद बुम्रा के पास कप्तानी का कोई ऐसा खास experience है नहीं बाकी सब तो selectors पर ही depend करता है और देखना ये होगा कि selectors किसका चुनाव करते हैं लेकिन आपके according टीम इंडिया का कप्तान किसे होना चाहिए आप हमें जरूर बताइए comment section में जाकर अपना जवाब दीजिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे like और share कीजिए cricket की latest news के लिए आप हमें facebook, twitter और instagram पर follow कर सकते हैं शुक्रिया